नमस्कार बिंद भारत के साथ एक बार फिर मैं प्रदिप्तर पाठी आए डालते हैं अब तब की प्रमु खल चलो पर एक नजर बश्कार दोस्तों मैं बिंद भारत के साथ मैं मनेश दुवेदी मैं आज पहुंचा हूँ ग्राउंड जीरो पर यह खोरवा लगता है खोरवा सिहावल बिधानसभा 200 मेटर आओ रहे हैं यहाँ पे ग्रामेड एक अठा है ग्रामेड रोट को लेकर विरोत दर्ज करा रहे है और सरकार रोट पानी बिजली सड़क की बात करती है मगर पिछले 10 सालों से इस रोट का निर्मार कार नहीं हुआ और कागज पर सेंसन हो गया कई बार सेंसन हो गया अब चुनाओ चालू हो गया है और नेता भी सक्री हो गया है टिकट भी चालू होने वाला है तो जब टिकट इस बार लेने आएंगे और बोट मागने आएंगे तो क्या कहेंगे आप चाल देखेंगें जो बनवाए ऊसी को बोट देंगे पहला मुद्द यही रहेगा आप क्या कहेंगे हम लोग सब यही कहना चाहते हैं कि रोड बने हम लोग क्या चुनाओ जीतने के बाद नेता कभी अधर आते हैं अब आमेर आ अधे जयते हैं सब जंटा स्वासन देकर च आते हैं क्या सांसद महोदय को आपने इस शेत्र में कभी देखा है अभी हम लोग देखें नहीं है यहां पर चुनाव के लिए परचा लेकर आएंगे तो उनको क्या जवाब देंगे पहले इसको देख लिए काम कितना हुआ है हम लोग कितना विकास हो रहा है रोट पर गड़ा अफ में रोट गड़ा है रोट में पूड़े गड़ा है रोट का नाम हो निसान नहीं है कौन सी ग्राम पंचाइत है और वट होगा प्रफ न है इकाई साल कोहाई कि रोट कब बनी रही दस साल पहले बनी रिरोट रही लगाई के बर्साथ में बर्साथ में का हो थे गिर्याथ नेता हाँ छेत्र के सिहावल के कुछ कहा वे नहूं की अपका कहीं अपना प्रचेंट कर अपना प्रचेंट महीना राखी तुनका यह बोट ले आवा था और रोट पानी बिजली सड़क बनाऊ पित का कवो दखा था फिर आज हमार भातीजी आज हमार बीटिया ठड़ी है एक बोट देवे करें फिरो दिन ते मुह ने देखा थी बोट पाजाती है गाउं का नाम है खुरवा टोला